अधिकतर हर घर में सुबह का बना हुआ खाना कुछ ना कुछ बच ही जाता है। दाल, चावल, सब्ज़ी, रोटी थोड़े बहुत तो बच ही जाते हैं। और सबसे बड़ा सवाल ये होता है कि इन बचे हुए दाल, चावल, रोटी का करूँ क्या? तो फिक्र नॉट, आज हम बनाएँगे दाल, चावल, रोटी से बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता, जिसे आप एक बार बनाकर खा लेंगे तो रोज़ जानबूझ करके दाल, चावल, रोटी बचाएँगे। तो चलिए आज हम बनाते हैं दस मिनट में ये लाजवाब सा नाश्ता।
Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं अलका आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
हमने ले लिया है सुबह की बची हुई रोटी, दाल और चावल, और अगर आपके पास सब्जी भी बच गई है तो वो भी ले लें। तो अभी ये जो रोटी, दाल, चावल कोई खाना नहीं पसंद करता, ये सभी मांग मांग कर खाएँगे। तो सुबह की बची हुई जितनी भी दाल, चावल, रोटी है सब के सब डालें मिक्सी के जार में। दाल जितनी ज़्यादा मात्रा में उस हिसाब से रोटी डालेंगे। अगर थोड़ी सी दाल है तो एक रोटी, ज़्यादा दाल बच गई है तो दो रोटी डाल सकते हैं। तो दाल, चावल, रोटी तीनों को ही साथ में डालकर इसे पीस लेना है और सब्जी बची है तो उसे भी इसी में डाल दें, वो भी पिस जाएगी। एकदम बारीक सा फाइन सा पेस्ट तैयार कर लेना है। सारी चीज़ें एकदम बारीक पिस गई हैं और ये लग नहीं रहा ना कि दाल, चावल, रोटी सबके सब इसी में मिल गई है। अब हम इसमें अच्छे से टेस्ट और सौंधापन के लिए सफ़ेद तिल डालेंगे। चार चम्मच के करीब सफ़ेद तिल डालें, नमक डालें स्वादानुसार, क्योंकि दाल में नमक है तो बड़े ध्यान से डालें ताकि ज़्यादा ना हो। थोड़ी सी अजवाइन ज़रूर डालें, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। बहुत ही थोड़ी सी हल्दी की ज़रूरत है तो बहुत ही थोड़ी सी हल्दी डालें। आधा चम्मच के करीब देगी मिर्च डालेंगे, एक चम्मच के करीब चिली फ्लेक्स डालेंगे, मुट्ठी भर हरी धनिया डालेंगे या आप इसकी जगह पर कसूरी मेथी का भी यूज कर सकते हैं। अगर आपको ये नाश्ता तीखा नहीं बनाना है तो आप चिली फ्लेक्स ना डालें और तीखा चटपटा बनाना है तो मिर्ची और डाल सकते हैं, क्योंकि ये तीखा चटपटा सब बहुत ही अच्छा लगता है। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएँगी तब हम इसमें दो तीन चम्मच के करीब बेसन डालेंगे। सारी चीज़ें अच्छे से मिला लें तभी बेसन डालें, इससे हमें पता चलेगा कि दो चम्मच बेसन की ज़रूरत है या तीन चम्मच की। तो एकदम गाढ़ा बैटर तैयार करना है तो इसे बाद में ही डालें और बेसन डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लें। बेसन अच्छे से मिल जाएगा तब हम इसका नाश्ता बनाएंगे। अभी आप देख सकते हैं सारी चीज़ें अच्छे से मिल गई हैं और अब हम इसमें लास्ट में इनो डालेंगे। इतने बैटर में हम आधा पैकेट इनो डालेंगे। इनो डालेंगे तो ये फटाफट से इसमें बबल्स बनने लगते हैं, तो इसे फटाफट से मिलाएं और इसका नाश्ता बना लें, क्योंकि अभी इसको हम रखेंगे तो इसके सारे बबल्स ख़त्म हो जाएंगे धीरे धीरे। तो एकदम स्पॉन्जी सा नाश्ता बनाना है, एकदम सॉफ्ट सा, तो इसे फटाफट से बना लें। ये बैटर तैयार है।
हमने लिया है डोसा तवा, आप चाहे तो नॉनस्टिक तवा भी ले सकते हैं या नॉर्मल तवे पर भी इसे बना सकते हैं। तवे को थोड़ा सा घी या तेल लगा कर चिकना कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा बैटर डालेंगे, इसे अच्छे से फैलाएँगे। बहुत बड़ा चीला ना बनाए, नहीं तो फिर ये अच्छे से पलटते नहीं बनेंगे। तो इसे इस तरीके से छोटे छोटे से बनाएँगे तो ये आसानी से पलट जाएँगे। तो अभी देख सकते हैं इसे हमने नन्हे मुन्ने से बना लिया है। एक साइड ये अच्छे से सिक जाए तो दूसरी साइड भी पलट कर सेक लेंगे। एक चम्मच से कम तेल में भी ये बहुत ही टेस्टी सा चीला बन जाता है। तो इसे अलट पलट कर हमने हल्का सा सुनहरा कर लिया है। बिल्कुल इसी तरीके से ये सारा चीला हम तैयार करेंगे। लो और मीडियम फ्लेम पर ही इसे सेके ताकि ये जले नहीं और बढ़िया सा सुनहरा हो और सोंधा सोंधा सा लगे। तो अलट पलट कर इसे दोनों साइड बढ़िया सा सुनहरा कर लिया है। इसे अभी हम गर्मा गर्म सर्व करते हैं। ये आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा सॉफ्ट है और कितना ज़्यादा सुंदर सा लग रहा है। एकदम नन्हा मुन्ना सा ये चीला बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत ही सौंधा सौंधा सा लगता है। तो इसे मैं सर्व कर रही हूँ टमाटर की खट्टी तीखी चटपटी चटनी के साथ। आप चाहें तो टमाटो केचप के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। बहुत ही लाजवाब लगता है। एक बार ये नाश्ता ज़रूर बना करके खाइएगा। कमेंट ज़रूर करिएगा कि आपको ये लाजवाब सा नाश्ता कितना ज़्यादा पसंद आया और ये देख करके आपके मुंह में पानी तो ज़रूर आया होगा। तो फ़िलहाल उस पानी को गट कर जाएं और ऐसा टेस्टी सा नाश्ता बना करके खाएं, क्योंकि दाल चावल सब्जी रोटी तो हर दिन बचती है, तो ऐसा टेस्टी सा नाश्ता रोज़ बनाया जा सकता है। तो अब से जब भी दाल चावल रोटी बच जाए तो ये टेस्टी सा नाश्ता बना करके ज़रूर खाएं, बहुत ही लाजवाब लगता है। और जो घर में सुबह के बचे हुए दाल चावल रोटी को देखना तक पसंद नहीं करते हैं, वो इसे आपसे रोज़ बनवा कर खाएंगे, बहुत ही पसंद आएगा। तो आपको ये दाल चावल रोटी का यूज कैसा लगा कमेंट जरूर करिएगा और वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं ऐसी ही टेस्टी टेस्टी एकदम नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।